Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। समारोह आयोजित कर पदम दहिया का किया स्वागत। रोहतक मार्ग पर स्थित भरत सिंह वाटिका में शनिवार को एक समारोह आयोजित करके जजपा पार्टी के जिला अध्यक्ष बनाए जाने पर पदम सिंह दहिया का कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। इस मौके पर बबीता दहिया व पदम सिंह दहिया का पदाधिकारी बनाए जाने पर यह समारोह आयोजित किया गया था। इस अवसर पर पदम सिंह दहिया ने कहा कि प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला एक ऐसे नेता हैं जो संसद में ट्रैक्टर लेकर गए थे और उसे विशेष दर्जा दिलाया था। किसानों के हितैषी हैं। अगर किसानों के हक की बात होगी तो सबसे पहले उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ही किसानों के साथ खड़े मिलेंगे। प्राइवेट नौकरियों में पिचहत्तर फीसदी Haryana की भागीदारी के लिए जो वायदा किया गया था वह पूरा करने के लिए प्रयासरत हैं। जल्द ही kharkhoda में भी कैंप लगाकर लोगों को रोजगार मुहैया कराने का काम किया जाएगा। इस मौके पर पवन kharkhoda, अंजू बाला खटक, बबीता दहिया, संतरा, प्रेम उर्फ लीला, विजय पीपली सहित विभिन्न पदाधिकारी उपस्थित रहे। जान देने के लिए तैयार, लेकिन इस अध्यादेश को पास नहीं होने देंगे दहिया। दहिया खाप ने भी दिया धरने का समर्थन। केंद्र सरकार द्वारा किसानों के लिए जो अध्यादेश आया है उसके खिलाफ kharkhoda के आढ़ती धरने पर बैठे हुए हैं। धरने के दौरान दहिया खाप की तरफ से उन्हें समर्थन मिला है।
Haryana सरकार मोदी सरकार मोदी सरकार मोदी सरकार खट्टर सरकार।
इस मौके पर मंडी आढ़ती एसोसिएशन प्रधान मुकेश दहिया ने ऐलान किया कि रविवार को चक्का जाम होगा, जिससे पूरी सरकार हिल जाएगी। उन्होंने कहा कि अध्यादेश किसानों को बर्बाद करने की सोची समझी चाल है, जिससे किसानों को कंपनी के अधीन कर दिया जाएगा। जिन स्थानों पर यह अध्यादेश पहले से ही लागू है, वहां के किसान बर्बाद हो रहे हैं। पूरे प्रदेश का किसान आक्रोश में है। ऐसा चक्का जाम होगा जैसा कभी नहीं हुआ होगा। प्रदेश सरकार की आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। उन्होंने सरकार से अपील की है कि तत्काल प्रभाव से इन अध्यादेशों को वापस लिया जाए। इस मौके पर नरेश दहिया, रोहताश दहिया, रमेश कुमार, सुरेंद्र, प्रदीप, जय भगवान शर्मा सहित विभिन्न आढ़ती एवं पदाधिकारी उपस्थित रहे। रक्तदान शिविर का आयोजन कर किया रक्तदान। शहर के रोहतक मार्ग पर स्थित सैनी चौपाल में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रक्तदान शिविर का आयोजन किया जाएगा। रक्तदान शिविर के जिला सह संयोजक व भाजपा नेता प्रीतम खोखर ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में रक्तदान शिविर आयोजित कराए करवाए जा रहे हैं। इस कड़ी के तहत ही kharkhoda में भी रविवार को रक्तदान शिविर आयोजित किया जाएगा। शिविर में मुख्य अतिथि सांसद रमेश चंद्र कौशिक, विशिष्ट अतिथि विधायक व जिला अध्यक्ष मोहनलाल कौशिक, भाजपा नेत्री कृष्णा गहलावत, विधायक Nirmal Chaudhary, bureau enterprises vice chairman Haryana Lalit Batra होंगे।
पूरे Haryana का चक्का जाम होगा और हम किसान के कंधे से कंधा मिला के और किसान का पुरजोर समर्थन करते रहेंगे और किसान की एक भी आवाज, एक भी बात को नीचे नहीं झुकने देंगे और उसको ना दबाने की को जो कोशिश करेगा और उसके साथ जैसे हम हमारे साथ कोई भी घटना करे चाहे हमने अपनी जान देनी पड़ो, पर किसान के साथ अन्याय नहीं होने देंगे।
कल्पना चावला स्कूल में डिप्टी DEO नवीन गुलिया का किया स्वागत। पदोन्नति पाकर डिप्टी DEO बने नवीन गुलिया का शनिवार को कल्पना चावला विद्यापीठ में सम्मान किया गया। इस दौरान उन्हें पुष्प गुच्छ देने के साथ ही एक स्मृति चिन्ह भेंट किया गया। इस दौरान विद्यालय प्राचार्य मीनाक्षी अरोड़ा ने कहा कि खंड मौलिक शिक्षा अधिकारी रहते हुए डिप्टी DEO नवीन गुलिया द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर कार्य किए गए, जिसके चलते खंड के स्कूलों द्वारा उनकी कार्यशैली की काफ़ी सराहना की जाती है। अब उनकी ज़िम्मेदारी और बढ़ गई है। वहीं सोनीपत का ही प्रभार मिलने के चलते kharkhoda खंड उनसे अपेक्षा करता है कि शिक्षा के क्षेत्र में वह अभी भी अपना मार्गदर्शन शिक्षा के क्षेत्र में करते रहेंगे। इस अवसर पर विद्यालय निदेशक धर्मराज खत्री, सुधीर किरण, रितु व सविता आदि मौजूद रहे। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9PM news channel. नमस्कार।